विगत सरकार ने कुलपती समीत्ती की सिफारिश के आदार पर वर्ष 2023 चोईश के चातर संग चुनाओं पर रोग लगा दी थी चातर संग चुनाओं में युवा राजनितिक मुल्यों को सीखता है युवा दूसरों के अधिकारों के लिए लड़ना सीखता है जहां पहली बार जन सेवा की भावना अंगडाई लेती है वर्तमान राजनितिक परिदर्शे का आदार स्थम्भ है राश्टर सक्टी राश्टर सक्टी धनिवाद अधिक्स महुदे चातर संग चुनावों के समन्द में परकेरिया नियम 295 के अंतरगत विसे सुलेक निवेदन है की विगत सरकार ने कुलपती समीति की सिफारिष के आदार पर वर्ष 2023 के चातर संग चुनावों पर रोग लगा दी थी समीती द्वारा कीगी सिफारिष के अनुसार चातर संग चुनाव नवीन सिख्षा नीती के परबावी किर्यानवन में बादक है चातर संग चुनावों के संबंद में उक्तर्क पुनतर उचित्य हीन है मेरा राजय सरकार से आगरे है की युवा हमारे देश का भविष्या है और युवाओं में राजनितिक छेतर में नेतरतो चमता के विकास के लिए निमत रूप से चातर संग चुनावों कराए जाना परदेश के युवाओं के लिए नितान तावस्यक है चातर संग चुनाव देश की राजनीती नीती निर्मान में युवाओं की भागिदार इसू निश्चित करते हैं चातर संग चुनाव राजनीती की पर्थम सीडी है जो नवीन राजनीतिक पीडी को तयार करती है आज राश्ट्री राजनीतिक नेतरतों के साथ साथ राजे स्तर पर अधीक्तम नेतरतों करता चातर संग राजनीती से निकले हैं माननी अद्धिक्स मोदेर स्यम इसी राजनीती चातर संग राजनीती से आते हैं मेरा समंद भी चातर राजनीती से रहा है और साथ ही साथ इस सदन में बड़ी संख्या में ऐसे सदे से उपस्तित है जनोंने चातर राजनीती के मंद से अपनी राजनीती की यात्रा शुरू की चातर संख चुनाओ में युवा राजनीतीक मुल्यों को सीखता है युवा दूसरों के अधिकारों के लिए लड़ना सीखता है जहां पहली बार जन सेवा की भावना अंगडाई लेती है चातर संख चुनाओ वर्तमान राजनीतीक परिदर्शे का आदार स्तंभ है जिस पर आगामी राश्टर निर्माण की रूप रेखाता है होगी एक स्वाबाविक लोगतांत्रिक व्यवस्ता में चातर संग चुनाओ, अपरिहार्य और अनिवार्य है। मैं राजे सरकार से निवेदिन करना चाहूंगा की स्वाच, पारदर्सी और नियमित चातर संग चुनाओ करवाने की किरपा करावें, आपका यह निर्णे राश्टर निर्माण में, राश्टर के निती निर्माण में, राश्टर के लोग कल्यानकारी आउधानना की सकारी कर मैं सायोग परदान करेगा चातर सक्ति रास्टर सक्ति बहुत बहुत धन्यवा